हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे अगर किसी व्यक्ति को panic attack है तो आपको क्या करना चाहिए, क्या आप कर सकते हैं जिससे सामने वाले को panic attack में मदद मिले, वो बिगड़े नहीं उसकी हालत, उसको panic attacks में बिगड़ के उसको अनकॉन्शियस नहीं हो जाए या उसको हार्ट अटैक नहीं आ जाए या वो क्रेज़ी होके कुछ उल्टे सीधे कदम ना उठा ले। आ, क्या हम कर सकते हैं जब इस समय पे patient हमारे सामने है और हमें लग रहा है कि आप patient को हार्ट अटैक नहीं है, panic attack है, तो किस तरह से हम patient की मदद कर सकते हैं, उनकी लाइफ को बेटर बना सकते हैं, उनको दोबारा panic attack ना आए उसके लिए हम कुछ स्टेप्स ले सकते हैं और लॉन्ग टर्म फ्यूचर के हिसाब से patient के लिए क्या बेनिफिट हो सकता है, किस तरह से हम ऐसा हेल्प आउट कर सकते हैं कि patient को दोबारा से panic attack नहीं आए, इन सारी चीज़ों पर बात करेंगे। हमने ऑलरेडी वीडियो किया है जिसमें हार्ट अटैक और panic attack के डिफरेंसेस पर बात किए हैं, उनमें फीचर्स और क्लिनिकल symptoms और साइंस कैसे होते हैं, क्यों दोनों में सिमिलैरिटी होती है, उस बारे में बात की है। आज बात करेंगे कि panic attack के टाइम patient की मदद कैसे की जाए। ऑलरेडी हार्ट अटैक में के टाइम patient की मदद कैसे की जाए ये तो वीडियो हमने किया है, जो कि आप देख सकते हैं मेरे चैनल पर हार्ट अटैक का इमरजेंसी मैनेजमेंट करके हमने वीडियो किया है, जो इसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में छोड़ देता हूँ। अब बात करेंगे panic attack के मैनेजमेंट के बारे में। panic attack में patient के लिए आप घर पर क्या कर सकते हैं उन स्टेप्स के बारे में। बेसिकली panic attack के टाइम patient को एक बहुत सिवियर घबराहट का सेंस होगा, जान चली जाएगी ऐसा होगा, बहुत सिवियर पसीना आएगा, ठंड लगेगा, शरीर कांपेगा, धड़कन बढ़ जाएगी, पैल्पिटेशंस होंगे, सांस लेने में तकलीफ होगी और छाती में और सर में सिवियर दर्द हो सकता है। तो इस तरह के पेशेंट्स को अगर इस तरह के फीचर्स हो रहे हैं तो आपको ये समझ आना चाहिए कि patient को panic attack हो रहा है। हालांकि इसको क्लिनिकली डिफ्रेंशिएट कर पाना काफ़ी मुश्किल है कि patient को हार्ट अटैक है या panic attack है, दोनों में काफ़ी ज़्यादा सिमिलैरिटीज़ होती है और कई बार इवन डॉक्टर्स का जजमेंट भी गलत हो सकता है, डॉक्टर्स भी गलत कर सकते हैं, वो उनको लगता है कि हार्ट अटैक है और patient को panic attack होता है या लगता है panic attack है patient को हार्ट अटैक होता है, वाइसी वर्सा दोनों सिचुएशंस हो सकती हैं। तो ऑब्वियसली अगर patient को सीवियर चेस्ट पेन हो, घबराहट पसीना हो और साथ में अगर उसको कार्डियक रिस्क फैक्टर्स हो कि जैसे बीपी शुगर कोलेस्ट्रॉल है या फैमिली हिस्ट्री हार्ट प्रॉब्लम की स्मोकिंग वोकिंग है, इस तरह के प्रॉब्लम्स है जहां आपको ज़्यादा चांस लग रहा है कि patient को हार्ट अटैक तो नहीं है, तो वहाँ तो डेफिनेटली अच्छा है कि patient को हॉस्पिटल ही ले जाओ और वहाँ पे treatment करिए, तो इससे patient को जल्दी मदद मिलेगी और patient को अगर कोई सीरियस इशू होता भी है हार्ट अटैक रिलेटेड तो मैनेज किया जा सकता है। लेकिन panic attack के टाइम घर पर क्या कर सके वो भी जानना ज़रूरी है, क्योंकि ऑब्वियसली हर एक patient को तो हर बार panic attack में आप हॉस्पिटल नहीं ले जा सकते और खासकर अगर यंग patient है जहाँ आपको श्योर है कि patient को हार्ट अटैक होने का चांस बहुत कम है, टीनेजर्स वगैरह में अगर जब ये प्रॉब्लम आ रही है तो वहाँ क्या क्या कर सकते हैं आज हमें वो समझना है।
Panic attack के टाइम patient बेसिकली काफ़ी ज़्यादा अनकंफर्टेबल हो जाता है, बहुत ज़्यादा डिस्ट्रेस में होता है, बहुत ज़्यादा परेशान होता है। कई लोगों को लगता है कि उनकी जान चली जाएगी क्योंकि उनको ऐसा लगता है कि उनको ये panic attack नहीं, हार्ट अटैक है। तो उनको ये समझाने की ज़रूरत है कि आपको panic attack है, आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, आपको ज़्यादा स्ट्रेस लेने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि इस तरह की सिचुएशन में patient को आपको खुद भी काम रहना है, आपको एज अ रिलेटिव, अगर समझ लीजिए मैं रिलेटिव हूँ और सामने patient को panic attack हुआ है तो मुझे खुद काम रहना है और patient को समझाना है कि ये जो इंटेंस फीलिंग है panic attack का, ये पाँच से दस मिनट का रहेगा, ये हमेशा नहीं चलेगा। उनको रीअश्योर कीजिए कि देखो मैं आपके साथ हूँ, आपको घबराना नहीं है, मैं आपकी मदद करने के लिए हूँ, आपको अगर कोई भी प्रॉब्लम हो तो आप मुझे बताइए, मैं आपकी मदद करूँगा। उनको ये बार बार ध्यान दिलाइए कि देखिए ज़्यादा नहीं चलेगा, पाँच मिनट ही चलेगा, आप इसको रिलैक्स करिए, आप टेंशन मत लीजिए, अपने आप चला जाएगा। अगर आपको डर भी लग रहा है तो ये डर उस पर जाहिर मत करिए कि आपको डर लग रहा है या आपको उस सिचुएशन में स्ट्रेस हो रहा है, टेंशन हो रहा है। आप उसको फिर भी एक काम वे में रिलैक्स करने की कोशिश करिए और उनको ये इनकरेज करिए कि आप सेफ है, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। नेक्स्ट इंपॉर्टेंट टिप है कि आप patient को पूछिए कि मैं आपके लिए क्या कर सकता हूँ। इस सिचुएशन में patient को कई बार ऐसा लगता है कि भाई मेरे को कोई मदद कर दे, मेरी मैं जान चली जाएगी। अगर patient डेफिनेटली ये बोलता है कि मुझे हॉस्पिटल ले जाओ तो अच्छा है कि हॉस्पिटल ले जाइए patient को। आप उस समय patient को नीचा दिखाने की कोशिश मत करिए, अरे यार तेरे को panic attack है, तू फालतू मत कर, मैं अभी हॉस्पिटल जाएंगे, ईसीजी करेंगे, सब नॉर्मल आएगा, आ, अभी तुमको हॉस्पिटल नहीं ले जा सकते, ये वो रात का टाइम है, कौन हॉस्पिटल लेके जाएगा, कोई नहीं मिलेगा। ऐसे टाइम पे patient अगर चाह रहा है उसको हॉस्पिटल लेके जाना तो लेके जाइए, patient जो चाह रहा है उसको करिए, patient की मदद करने की कोशिश कीजिए, उससे पूछिए कि आपको क्या चीज़ की ज़रूरत है और जो भी चीज़ की उनको ज़रूरत है उस तरह से उनकी मदद करने की ज़रूरत आप कोशिश कीजिए। अब अगर patient चाहता है कि आप वहाँ से चले जाएं, कई बार patient इतना ज़्यादा ग्रीफ स्ट्रिकन, इतना ज़्यादा anxiety स्ट्रिकन होता है कि वो चाहता है कि आप वहाँ से चले जाओ। अब ऐसे में क्या करें, तो वैसे केस में आप थोड़ा सा patient से दूर हट जाइए। मान लीजिए अगर patient को इमीडिएट डेंजर में कि वो गिर जाएगा, पड़ जाएगा, तो वैसे में मत छोड़िए patient को। लेकिन अगर आपको लग रहा है कि patient को कोई सिग्निफिकेंट प्रॉब्लम नहीं आएगी तो थोड़ा कुछ कदम पीछे हट जाए और patient को बता के रहिए कि मैं आसपास हूँ या मैं बगल के कमरे में हूँ, अगर कुछ भी लगे तो मुझे बुला लेना, और कंटिन्यूसली patient पर वॉच रखिए। ऐसा नहीं करिए कि वो patient ने बोल दिया चले जाओ तो आप चले गए दूसरे कमरे में छोड़ के, जब तक आप वापस आए patient अनकॉन्शियस हो गया, तो वैसा मत करिए। Patient को अगर प्रॉब्लम है तो आप पास में ही रहिए, थोड़ा सा दूर हो जाइए अगर patient चाह रहा है कि आप दूर हो। ऑब्वियसली वैसा five ten percent of the times ये होगा, most of the time patient चाहेगा कि आप उसकी मदद करो, लेकिन अगर वैसा चाह रहा है तो उसको भी आपको रिस्पेक्ट करने की ज़रूरत है। आप उसको ऐसा नहीं है कि यार भाई तेरी प्रॉब्लम हो जाएगी यार अगर मैं चला जाऊंगा तो तू मेरे को रहने दे, थोड़ा सा समझा के उसको काउंसिल करना पड़ेगा, क्योंकि ये साइकेट्रिक प्रॉब्लम है, ये मानसिक प्रॉब्लम है। इसमें अगर आप आ, उसके साथ प्यार से बिहेव नहीं करेंगे, उसको सांत्वना नहीं देंगे, अच्छे से बिहेव नहीं करेंगे, तो वो और घबराएगा, और वो और घबराएगा तो panic attack और ज़्यादा बढ़ जाएगा, जिसकी वजह से वो रिस्पॉन्स जो पाँच दस मिनट चलना चाहिए वो बढ़ के बीस तीस मिनट भी हो सकता है।
ज़्यादातर panic attack के में कुछ वार्निंग साइंस होते हैं जिनको हमें समझने की ज़रूरत है। ज़्यादातर panic attack में patient को डर रहता है, कोई ऐसे चीज़ों से वो ट्रिगर होता है जिसमें patient को कोई कारण से सडनली डर लगता है या patient उस समय गहरी गहरी सांस लेने लगता है। Patient को गला सूख रहा है या गला में कोई दबा रहा है, इस तरह की फीलिंग आती है, धड़कन बढ़ जाती है, चक्कर आने लगते हैं, patient का पूरा शरीर कांपने लगता है। ज़्यादातर हर patient को इसी तरह का रिस्पॉन्स आएगा ऐसा ज़रूरी नहीं है। अलग अलग लोगों को अलग अलग तरह के कॉम्बिनेशन ऑफ symptoms हो सकते हैं। हार्ट अटैक में भी वैसा है कि ये ज़रूरी नहीं है कि patient को सारे यही symptoms होंगे, सबको इसी तरह का प्रॉब्लम होगा। लेकिन हाँ ये है कि patient को जो भी symptoms है उसको आपको समझने की ज़रूरत है। आ, उस समय आप patient को सिर्फ बोलने के बदले जो एक्शन कर सकते हैं जिससे patient की मदद हो उस पर ज़्यादा फोकस करिए। आपके कई बार पेशेंट्स को आप क्या बोल रहे हो वो panic attack की वजह से, घबराहट की वजह से हो सकता है सुनाई भी नहीं आती, समझ में भी ना आए। तो वैसे केस में आपको कुछ एक्शंस करते रहना है जिससे patient को कंफर्टेबल लगे। उनसे पूछिए कि मैं रुकूँ कि मैं जाऊँ, आप क्या चाहते हो, मैं आ रहा हूँ। Patient को बोलिए कि आप गहरी गहरी सांस लेते रहो, आप बात करते रहो, उनको कॉन्वर्सेशन में एंगेज करने का कोशिश कीजिए ताकि उनका मन डाइवर्ट हो। आप उनको हल्की बात करने में लगाओगे कि आ, आ, कोई और चीज़ सोचने पर उनके माइंड को डाइवर्ट करने की कोशिश करोगे तो वो उनके लिए अच्छा रहेगा। और वैसे टाइम में उनको गहरी सांसें लेने को बोलिए तो उनसे थोड़ा patient को राहत रहेगी, रेस्पिरेटरी डिस्ट्रेस नहीं होगा। Patient का क्या panic का प्रॉब्लम है वो आपको बहुत सेंसिबल नहीं लगता, और ऐसे केस में अगर patient को एम्बेरस लग रहा है, patient को ख़राब सा लग रहा है, आप अगर उसको अच्छा फीलिंग नहीं करवाओगे, अगर आप उसको नीचा दिखाने की कोशिश करोगे कि यार ये पागलपन वाली प्रॉब्लम है, साइकेट्रिक प्रॉब्लम है, या तुमको अगर panic attack आ रहा है इसका इनडायरेक्ट मतलब है कि तुम पागल हो चुके हो, तुम इस बात पर क्यों वो हो रहे हो, ये क्या रिएक्ट करने वाली बात है, ये तो बहुत छोटी सी बात है। इस तरह की चीज़ें को अगर आप रिस्पॉन्ड करोगे तो panic attack बढ़ सकता है, patient को और ज़्यादा साइकोलॉजिकल इश्यूज होंगे और उसको लंबे समय तक anxiety और depression मेंटेन रहेगा। तो उसको ऐसे समय पर नीचा दिखाने की कोशिश नहीं करना है, उनको एम्बेरस फील करवाने की कोशिश नहीं करना है। Patient वैसे ही ज़्यादा एम्बेरस फील करेगा कि बिना कारण के उसको इतना सीवियर या इंटेंस रिएक्शन हुआ जबकि कोई खास बात ही नहीं थी। तो वैसे केस में उनको आपको ज़्यादा कंफर्टेबल फील कराना है, उनको अंडरस्टैंडिंग डेवलप करना है कि हाँ आप समझ सकते हो कि patient की मनस्थिति क्या है। अगर patient को कोई रेस्पिरेटरी या कोई डिस्ट्रेस हो रहा है या कोई प्रॉब्लम हो रही है तो वैसे सिचुएशन में आपको मेंटल हेल्थ प्रॉब्लम्स के बारे में बात नहीं करना चाहिए। आपको ये कोशिश करनी चाहिए कि आप patient की मनस्थिति को समझने की कोशिश कीजिए। उसको ज़्यादातर ऐसे समय पे उसको कोई बहुत बड़ी बीमारी या कोई हार्ट अटैक के बारे में या कोई दूसरों के एक्सपीरियंसेस के बारे में बहुत ज़्यादा बोलने की कोशिश नहीं करना चाहिए।
कई बार patient को ऐसा लगता है कि लोग उसके बारे में क्या सोचेंगे, लोग उसके बारे में किस तरह से महसूस करेंगे, तो वो सब चीज़ों से आपको patient को थोड़ा सा हटाने की कोशिश करना है और patient के साथ एक ज़्यादा कंपैशनेट बिहेवियर करना है, ज़्यादा अच्छा बिहेवियर करने की कोशिश करनी है ताकि उनको लंबे समय में anxiety और depression बढ़ नहीं जाए। एक और इम्पॉर्टेंट टिप है कि patient को इस समय ग्राउंडेड रखना चाहिए। ग्राउंडेड टेक्निक्स बोलते हैं, जिसमें patient को एक रियलाइजेशन होता है कि क्या एक्चुअल में हो रहा है, उनका मन चीज़ों से डाइवर्ट करने की कोशिश करते हैं। ग्राउंडिंग करने के लिए patient को कोई आप टच कर सकते हो, patient का हाथ पकड़ सकते हो जिन्हें जिससे उन्हें कंफर्टेबल लगे। Patient को कोई टेक्सचर्ड ऑब्जेक्ट या कोई सॉफ्ट टॉय दे सकते हो जिससे वो फील कर सके। उनको हाथ पांव स्ट्रेच करने को या मूव करने के लिए एनकरेज कर सकते हैं। आ, कोई सूदिंग फ्रेज बोल सकते हैं कि आ, आपके वो उनको मन उसका शांत करने की कोशिश कर सकते हैं। हल्की और शांत तरह से उनसे बात करने का कोशिश कीजिए। उनको कोई फैमिलियर एक्टिविटीज़ के बारे में बात करने की कोशिश कीजिए, कोई फैमिलियर इवेंट के बारे में बात करने की कोशिश कीजिए ताकि उनका मन डाइवर्ट हो। ऐसे समय में patient की जो भी नीड्स है उसको रिस्पेक्ट करने की कोशिश करनी है। कई बार patient को ऐसा लगता है कि उसका रिस्पॉन्स बहुत ज़्यादा अनयूजुअल था या बहुत ज़्यादा ख़राब था। वैसे patient में आपको सिर्फ रिलैक्स करने को patient को बोलना है, उनको शांत रहने को बोलना है, उसकी जो भी नीड है उसको रिस्पेक्ट करना है, उसको अशेम फील नहीं करवाना है। और उनकी जो भी रिक्वेशन अगर वो रखते हैं, चाहे आपको रुकने को बोल रहे हैं, जाने को बोल रहे हैं, किसी को बुलाने को बोल रहे हैं, तो उसे रिक्वेस्ट करना है। क्या क्या चीज़ें आपको अवॉइड करनी चाहिए? ज़्यादातर patient को अगर आपने कोई मिसबिहेव करने की कोशिश की या उनको नीचा दिखाने की कोशिश की या उनको एक्टिविटीज़ को आपने ये बिहेव किया कि आप समझ आ, नहीं पा रहे हो तो उनको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होगी। आ, आप ये ज़रूर आपको समझने की ज़रूरत है कि देखिए panic attack एक बहुत ज़्यादा ख़राब फीलिंग है, इसको जब तक आपने खुद महसूस नहीं किया है तब तक आप पूरी तरह से समझ नहीं सकते। तो वैसे केस में अगर अगर आप patient को नीचा दिखाने की कोशिश करेंगे, उनको इस तरह से बोलेंगे यार रिलैक्स करो यार, कुछ नहीं हो रहा यार, तुम क्यों अननेसेसरी ओवर रिएक्ट कर रहे हो, इस तरह से बिहेव मत करो, या आपको हो क्या गया है, या आप ये छोटी सी बात पे अफसोस कर रहे हो, ये छोटी सी बात पे आप परेशान हो रहे हो, मैंने ये बोल दिया इस पर आप इतना रिएक्ट कर रहे हो। तो इस तरह से अगर आप बोलने की कोशिश करोगे patient को, या patient को नीचा दिखाओगे, या patient को बोलोगे क्या पागल हो गए हो आप, इस तरह से बिहेव करो, क्या हो क्या गया है तुमको, आप इस तरह से क्यों बिहेव कर रहे हो, आपके साथ हुआ क्या, क्या गलत हो गया है तुम्हारे साथ। तो अगर इस तरह का आप patient के साथ बिहेव करेंगे तो उसको बुरा लगेगा और बार बार वो panic attack के फेज़ में जा सकता है। उस टाइम पे patient को बहुत ज़्यादा एडवाइस देने की या ज्ञान देने की कोशिश भी मत कीजिए। कई बार क्या होता है patient को आप बहुत ज़्यादा एडवाइस देने की कोशिश करते हैं, नहीं तुमको ऐसा करने की ज़रूरत नहीं है, आ, कोई और टेक्निक्स वगैरह के बारे में उनको आप बात करो, या कोई और बहुत ज़्यादा योगा मेडिटेशन वगैरह की आप उनको बात करो, तो इस समय पेशेंट को आप जब वो panic attack के टाइम में है तो उस समय आपको उसको बहुत ज़्यादा नॉलेज देने की ज़रूरत नहीं है कि पेशेंट को बहुत ज़्यादा आपको ये फील कराने की ज़रूरत नहीं है कि वो कुछ नहीं जानता या उसको कुछ नहीं आता। पेशेंट को उस समय आपको अच्छा फील कराने की कोशिश करनी है, नीचे दिखाने की अगर आप कोशिश करोगे तो उसको प्रॉब्लम होगी। लास्ट में बात करेंगे कि ऐसे सिचुएशन में कब हमें लगना चाहिए कि पेशेंट को हार्ट अटैक है। मान लीजिए कि पेशेंट का सिम्टम 15-20 मिनट तक भी रिलीव नहीं हो रहा है, पेशेंट का सांस फूलने का प्रॉब्लम रिलीव नहीं हो रहा है, छाती में दर्द हो रहा है, पेन हो रहा है जो कि अनयूजुअल है और पेशेंट को सिग्निफिकेंट रिस्क फैक्टर्स है, तो वैसे केस में आपको पेशेंट को हॉस्पिटल रश करना चाहिए। और अगर हार्ट अटैक का ज़रा भी डाउट है तो फिर प्रेफरेबली पेशेंट को हॉस्पिटल में ही ट्रीट किया जाए तो ज़्यादा अच्छा है। तो आज के टॉपिक में हमने बात की panic attack में पेशेंट की हम किस तरह से मदद कर सकते हैं उस बारे में। यदि इस टॉपिक को संबंधित आपकी कोई कमेंट्स, क्वेरी, सजेशन है, कोई और टॉपिक्स पर आप चाहते हैं वीडियोस बनाएं, कोई पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज है तो नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में बताइए, हम उन्हें कवर करने का प्रयास करेंगे। अंत में मैं Dr Navin Agrawal तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करूंगा कि आपने इस टॉपिक को एंड तक देखा और डेफिनेटली आपको इससे कुछ सीखने को ज़रूर मिला होगा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूंगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा करने से चैनल को कंटिन्यू करने के लिए हमें इंस्पिरेशन और मोटिवेशन मिलती है और आपको चैनल का नोटिफिकेशन मिल जाता है जब भी हम कोई नया कंटेंट अपलोड करते हैं और आप उसका बेनिफिट ले सकते हैं। अ, जो लोग हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियोज़ है और अपने लिए रिलेवेंट कंटेंट ढूंढने में उन्हें प्रॉब्लम होती है तो उनके लिए BP, sugar, cholesterol, heart attack, angiography, angioplasty, heart failure, arrhythmia, सब हिसाब से हमने प्लेलिस्ट बनाए हैं और इस सारे प्लेलिस्ट का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में छोड़ दे रहा हूँ। आप उस प्लेलिस्ट पर क्लिक कीजिए जो आपके लिए रेलेवेंट है या आपके रिलेटिव्स को जिस तरह की बीमारी है या जो टॉपिक्स आपको इंटरेस्टिंग लगते हैं, और उस पर जाके आपके मतलब के जो वीडियोज़ है, जो टॉपिक्स है, उन्हें आप क्लिक करके देख सकते हैं। अ, जो लोग इस सारे मेडिकल डिटेल्स का पूरा नहीं जानना चाहते, वो चाहते हैं कि यार शॉर्ट में हमें बता दो हमारे मतलब की क्या-क्या चीज़ें हैं, तो उन लोगों के लिए हम रेगुलर बेस पे यूट्यूब शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हैं जिसमें हम सारे टॉपिक्स का वन मिनट ब्रीफ समरी आपको देते हैं। ये सारे यूट्यूब शॉर्ट्स भी हमारे प्लेलिस्ट में आपको मिल जाएंगे, तो आप जा, अ, हमारे प्लेलिस्ट में जाके इनका भी बेनिफिट ले सकते हैं। Thank you.